अयोध्या में नाबालिग लड़की से गैंगरेप के मामले में भाजपा समाजवादी पार्टी पर लगातार हमलावर है। आज भाजपा के एक प्रतिनिधिमंडल ने पीड़ित परिवार से मुलाकात की। प्रतिनिधिमंडल ने पीड़ित परिवार की आपबीती सुनी और हर संभव सहायता का आश्वासन दिया। भाजपा राज्यसभा सांसद बाबूराम निषाद के नेतृत्व वाले इस प्रतिनिधिमंडल में उत्तर प्रदेश की योगी सरकार के मंत्री नरेंद्र कश्यप और भाजपा की राज्यसभा सांसद संगीता बलवंत बिंद शामिल थीं। अब प्रतिनिधिमंडल अपनी रिपोर्ट केंद्रीय नेतृत्व को देगा। प्रतिनिधिमंडल ने आश्वासन दिया है कि सभी आरोपियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। गौरतलब है कि मामले का मुख्य आरोपी समाजवादी पार्टी का नेता मोईद है। भाजपा प्रतिनिधिमंडल ने समाजवादी पार्टी की आलोचना करते हुए उस पर आरोपी को बचाने के प्रयास का आरोप लगाया है। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने अयोध्या में नाबालिग के साथ गैंगरेप के मामले को लेकर Congress सहित इंडी दलों पर निशाना साधा है। उन्होंने आरोप लगाया है कि चूंकि आरोपी मुस्लिम है, इसलिए Rahul Gandhi, अखिलेश यादव और तेजस्वी यादव इस घटना पर चुप हैं। खबरों में आगे बढ़ेंगे। आपराधिक न्याय प्रणाली को मजबूत करने की दिशा में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने आज एक बहुत बड़ी पहल की है। उन्होंने चंडीगढ़ में ई साक्ष्य, न्याय सेतु, न्याय श्रुति और ई समन ऐप का उद्घाटन किया। अपने संबोधन में केंद्रीय गृह मंत्री ने इस पहल को लोगों को त्वरित और समय पर न्याय प्रदान करने की दिशा में बड़ा कदम बताया। और आपको बता दें कि हरियाणा सरकार ने किसानों के लिए बड़ी घोषणा की है। मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने ऐलान किया है कि आज से हरियाणा सरकार किसान की प्रत्येक फसल को एमएसपी पर खरीदेगी।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर 2:30 पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू, पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए ABP live app अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP news आपको रखे आगे।